नमस्कार दोस्तों स्वागत करता हूं एक बार आप सबका फिर से simplicity and finance में आज किस वीडियो में हम ये जानेंगे कि आपको जो settlement offer किया गया है वो कहीं fake settlement तो नहीं है मुझे नहीं पता आपको मालूम है या नहीं लेकिन up to 90% cases में जो कि बहुत बड़ा figure है अगर आप सोभागी साली है तो बहुत अलग है अगर आप 10% से हैं तो otherwise up to 90% cases में fake settlement होने लग गए है क्या bank fake settlement करता है क्या credit card company fake settlement करती है नहीं बिल्कुल नहीं fake settlement करते है recovery agents और fake settlement क्यों करते हैं ये ये भी मैं आपको बताता हूं और fake settlement से आप कैसे बच सकते हैं आपको मैं ये भी बताता हूं तो चलिए आज का वीडियो शुरूर करते हैं लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल बटन दबा करता हूं अपने वीडियो के माध्यम से तो चलिए शुरू करते हैं जब आप लोन की सब्सक्राइब कर देना बंद कर देते हैं या वेडियो जूँटका और गलम धियो के और हाव्यम ओक्र लाएब प्सक्राइब कर फिर वहां से जाकर किसी और के घर पर भौको और भौक भौक कर भौक भौक कर लोगों का दिन खराब करो इनका दिन खराब नहीं होता है इनका बिल्कुल दिन खराब नहीं होता है क्योंकि इनको ट्रेन ही किया जाता भौकने के लिए देखिए बाहर भी एक भोगने वाले कुट्ते क्यों आ जाई अभी ज़्यादा फर्क नहीं दोनों है तो यह आकर आपका दिमाग करते हैं खराब है अब होता क्या है आप बोलते हैं कि भाई मेरे पास payment अभी है नि मैं क्या करूँ तो यह बोलते हैं ठीक आप settlement करवा लो कभी कभी तो आपको मेने भर में आकर बोलते है settlement करवा लो आप इस सोचते हुआ चमतकार हो गया settlement कितने में सर अब 20% में settlement करवा लो आप बोलते हैं वा चमतकार चमतकार आप तो मेरे लिए भगवार बनकर आये हैं एक लाख रुपिय का सिर्फ 20,000 रुपिय में सेटलमेंट सर्क करवा लो अभी करवा लो नहीं तो बाद में फिर यह बढ़ जाएगा मुझे आप बोलना मत उसके बाद क्या होगा वो पैसा आपके लोन अकाउंट में चला जाएगा यहां तक भी होगा और उसके बाद यह इनसान उसमें से अपना कमिशन लेकर 20,000 में से जो भी इनका कमिशन है 50% है 40% है जो भी इनका कमिशन बनता है लेकर चला जाएगा और फिर से बैंक वाले क्रेडिट कार्ड वाले आपके पीशे नहीं कुत्तों को फिर से छोड़ देंगे फिर कोई दूसरा कुत्ता कर भौगेगा तो ये जो सेटलमेंट है और ये जो सेटलमेंट लेटर आपको दिया गया है ये पूरी तरीके से फैक है दो सेटलमेंट अगर आपके पास आता आपको सेटलमेंट ही करवाना अगर आपके पास पैसे नहीं है तो है तो देखर मारिये इनके मूँगे उपर और अगर नहीं है तो आपको settlement ही करवाना है लेकिन fact settlement नहीं करवाना है तो fact settlement letter यह नहीं है इसका हम कैसे पता करेंगे देखिए पहले तो बात यह है कि recovery agent के पास power नहीं है settlement letter issue करने का एक चीज दूसरी चीज अगर recovery agent को या किसी bank executive को आप यह कहते कि मुझे settlement करवाना है तो वो immediate आपको settlement letter नहीं दे सकता है उसे एक request भेजनी पड़ेगी तूपर वहां से approval आएगा अगर approval आया है तो उसके बाद आपके पास settlement letter आएगा बहतर है कि settlement letter आप अपने घर के address पर hard copy मंगवाएं जिसमें पूरे bank की seal, signature सब कुछ हो आप online भी मंगवा सकते हैं ऐसी कोई बात नहीं लेकिन उसको verify करने का मैं दूसरा तरीका आपको बता देता हूं तो अगर आपने hard copy मंगवाई है तो वो best है इसको उपर sale, signature सब कुछ होगा सारी terms and conditions लिखी होगी terms and conditions जो भी आप उस अच्छी तरीके से पढ़ लीजिए और उसमें एक बात आप जरूर लिखवा लीजिए कि यह payment कर देने के बाद आप कभी भी मुझे किसी तरीके से हैरेश नहीं करेंगे मेरे ऊपर किसी भी तरीकी का case नहीं करेंगे यह पूरी तरीके से final settlement है उसके बाद आप मुझे से एक रुप्या भी नहीं पाएंगे और आपके सारे अधिकार मेरे उपर से जो भी हो थे terms and conditions के अंतरकत वो खतम हो जाएंगे यह आप एक clause डलवा लिजे terms and conditions में जो आपके पास sentiment यह राए यह हार्ड कोपी की बात और online भी आप कोपी मंगवा सकते हैं उसके बाद आप उसका एक print out निकाले प्रिंट आउट निकालने के बाद जैसे सपोज किजिए कि SBI यह किसी कभी है आप उसके ब्रांच में जाईए वहां वो दिखाईए और पूछिए यह fake है यह original है अगर वो बोले कि original है तो आप बोले ठीक है आप वहां पर जो भी जा सकते हैं तो एक तरीका और है आप सीधा उनके customer care को उसके copy भेज दीजिए और उनकी तरफ से communication आपके पास आएगा कि भाई this is real तो वह भी documented रहता है उस recovery agent उन्हें जो email address बताया वह नहीं जो official email address है bank का आपको वहां भेजना है Twitter की थूप भी आप भेज सकते हैं तो अगर वह जवाब दें कि yes this is real this is approved settlement is approved तो वह चीज किया कि documented रहेगी आप बिलकुल उसके copy निकाल लीजिए और किसी एक file में संभाल कर रख दीजिए इससे क्या है कि settlement हो जाने के बाद उसके बाद वह आप पर कभी कोई action नहीं ले सकते एक चीज दूसरी बहुत important बात तो आपको समझ मैं आ गया कि आपको क्या लिखवाना है अगर वह चीज लिखी हुई नहीं है कि अभी दुबार आपको पर case नही नहीं लिखेंगे तो आप भी बोल दीजिए छोड़ दो और वह settlement करेंगे वह लिख कर देंगे एक चीज और है यह वह आपको इस्यू कर देंगे यह भी आप उसमें लिखवा दीजिए और अगर नोसी नहीं देते हैं यह आप उसमें लिखवा दीजिए इसकी फाइल बना सकते फिर से दूसरी बात कभी भी आप जब payment करेंगे cash नहीं देना है क्योंकि cash का कोई record नहीं होता है इसलिए तो हमारी सरकार ने भी कहा कि अब तो online payment करो भाई क्योंकि हर एक payment का record होगा कौन सा पैसा कहा जा रहा है सब कुछ तो payment करने का जो mode होगा वह आपका online हो सकता online payment क होती है संभाल कर रखिएगा उसको आगे के लिए भी कि आप चेक दे सकते हैं उसका एक record होता है कि आप किसी और तरीके से जिसके एक record हो आप डीडी से की भी बात कर सकते हैं अगर ले तो आप उससे भी दे सकते हैं आप सारे जो भी online method है या जिसका कि एक documentation होता है अब यूज मिले सकते हैं लेकि कैश का कोई documentation नहीं होता है इसलिके कैश मत दीजिए क्योंकि कल वो डिनाई कर दे कि हमारे हमें तो कुछ पैसा मिला ही नहीं तो यह बहुँ ज़रोरी है तो अब आपको इस समझ में आ गया कि कौन करता है आगर आपके पास कोई settlement letter आया है hard copy तो आपको दिखी जाएगी उसको भी आप जाकर ग्रांट में verify करवा सकते हैं या उसकी फोटो को खींच कर आप भेंच सकते customer support में दुबार से verify करने के लिए अगर आपको कोई doubt ले तो और आगर आपने online copy मंगवाई है तो भी आप वहा पर verify करवा सकते हैं तो settlement बिना verify करवा हुए उस settlement letter गो आपको settlement नहीं करना है और recovery agent को आपको एक रुप्या भी नहीं देना है कभी नहीं देना है भले वह कितना भी लुक्रेटिव लगे कितना भी आपके लिए लगे कि यहां एक लाग रुप्य का स्रिप 10-10 रुप्य में settlement और डॉन्ट दू दाट यहां तो one-time settlement आप कर सकते हैं और अगर आपके पास one-time settlement के लिए पैसे नहीं है तो भी अच्छी बात यह है कि आप उनको बोल सकते हैं कि जो भी settlement amount है उसे तीन किस्तों में तोड़ना चाहता हूं बिलकुल वह पचास किस्तों में आपको तोलो करन settlement देनी है आपने तीन दी चोथी नहीं दी तो पूरा का पूरा agreement खतम हो जाता है तो अच्छा यही कि आप one-time settlement कीजिए नहीं तो आप चार किस्तों में दे सकते हैं आप उनसे request कीजिए पहले मना करेंगे और फिर मान जाएंगे तो अगर आप उसमें करते हैं किस्तों में क शुकरवाले हैं उम्मीद करता हूं अब आप fact settlement में नहीं फसेंगे सही settlement करवाएंगे पैसा है तो मारे इनके मूपर नहीं है settlement एक एकलोता रास्ता आपके लिए ताप उस पर चलिए कोई loan कभी मिलेगा नहीं जिन्दगी में कोई कभी loan लेना भी है उम्मीद करता हूं अगर आप मेरे चैनल पर नहीं है तो एक बार फिर से चैनल को सब्सक्राइब कीजिए मिस्तरिकी के वीडियो बनाता रहता हूं और मैं मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में तब तक के लिए no tension हर समस्या का समधान है I'll see you in the next video till then take care and good bye